Bihar post matric scholarship, Bihar post matric scholarship के तहत सभी स्टूडेंट्स का पैसा आना शुरू। जी हाँ दोस्तों, पैसा कैसे चेक करना है, आपके अकाउंट में आया है या नहीं आया है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों Bihar पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के तहत ऑनलाइन जो छात्र अभी तक आवेदन नहीं किए हैं, आवेदन कैसे करना है इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। साथ ही साथ दोस्तों Bihar पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप होता क्या है, आज की इस वीडियो में हम ये भी जानकारी देंगे। वीडियो को देख रहे हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू यूजर हो तो Subscribe कर लो, नीचे लाल कलर का Subscribe का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो। आने वाली सभी नोटिफिकेशन, जानकारी, इंफॉर्मेशन, अपडेट भी अपडेट आपको मिलता रहेगा सबसे पहले। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं, देर ना करते हुए let's begin. सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं मैं कि Bihar पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के तहत लास्ट डेट 31 दिसंबर तक आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन होगा। ठीक है, आवेदन करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और क्या क्या आवेदन कैसे होगा इस वीडियो में यह जानकारी देंगे। उससे पहले हम आपको यह जानकारी दे दें कि Bihar पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप होता क्या है। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स लगातार सवाल कर रहे थे कि सर पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप यानी इसका क्या अर्थ है। समझिए दोस्तों, पोस्ट का मतलब हो गया कि मैट्रिक मैट्रिक पोस्ट मतलब मैट्रिक तक आप एजुकेशन प्राप्त होना चाहिए आप लोग, ठीक ना। अगर मान लीजिए मैट्रिक फाइनल कर लिए हो और इंटर में हो या ग्रेजुएशन में हो या पोस्ट ग्रेजुएशन में हो, तो आप किसी भी पोस्ट पर हो तो आप आसानी से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। इसी का नाम है मैट्रिक पोस्ट। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट यानी आप लोग किसी भी पोस्ट पर हो, लेकिन मैट्रिक से नीचे एजुकेशन वाले स्टूडेंट्स को नहीं मिलेगा इसका राशि। ठीक है, इसका लाभ जो है मैट्रिक से जो नीचे हैं, जैसे कि नाइन्थ में है, एट्थ में है, सेवन्थ में है, तो इसका लाभ उनको नहीं मिलेगा। लेकिन जो मैट्रिक फाइनल कर चुके हैं और मैट्रिक से एलेवेंथ में है या तो आप लोग ग्रेजुएशन में हैं, तो आप लोग आसानी से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ठीक है, Bihar पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का यही अर्थ है दोस्तों। अब यहाँ पर जान लेते हैं Bihar पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के तहत जो छात्र आवेदन कर दिए हैं उनका पैसा कब आएगा और कितने तारीख से शुरू कर शुरू होगा। ठीक है, चलिए जान लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि Bihar पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के तहत आपका पैसा जो है आपके मार्चवें महीने में, तीसरे महीने में आएगा। ठीक है, 2022 में तीसरे महीने में यह राशि डाली जाएगी। तीसरे महीने में यह राशि डाली जाएगी। ध्यान से सुन लीजिए, मार्च में, ठीक है, मार्च में 10 तारीख के बाद, 10 मार्च के बाद जो है आप लोगों का यह पैसा आपके खाते में मिलना शुरू हो जाएगा। ठीक, सभी स्टूडेंट्स का, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं, 10 मार्च से आपके पैसे आपके खाते में यह राशि आना शुरू हो जाएगा। कौन कौन छात्र अभी तक आवेदन नहीं किए हैं, कौन कौन छात्र आवेदन किए हैं, नीचे मैसेज करके जरूर बताएं। दूसरी बात दोस्तों, आप लोग बताओगे तो इससे क्या पता लगेगा कि मान लीजिए जब भी आपके खाते में पैसा आना शुरू हो जाएगा, आपको सबसे पहले प्रूफ के साथ लाइव प्रूफ बता दिया जाएगा। मार्च 10 मार्च से आप लोगों का पैसा आना शुरू होगा। अब यहाँ पर जो छात्र आवेदन नहीं किए हैं वो 31 तारीख तक लास्ट डेट दिया गया है, 31 तारीख तक आप लोग आवेदन कर दीजिए और निजी फ्रेंड दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। यहाँ पर दोस्तों आवेदन करने के लिए क्या क्या आइडेंटिटी प्रूफ लगेगा जान लीजिए। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पर आप लोगों का मैट्रिक का मार्कशीट लगेगा और इंटर का मार्कशीट लगेगा। साथ ही साथ जो आप लोग नामांकन कराए हैं, नामांकन रसीद भी लगेगा, आधार कार्ड लगेगा, मोबाइल नंबर लगेगा, फोटो लगेगा, ध्यान से जाति आय निवास प्रमाण पत्र भी लगेगा। दोस्तों बिहार बोनाफाइड सर्टिफिकेट भी लगेगा। बिहार बोनाफाइड सर्टिफिकेट एक प्रमाण पत्र होता है जो आपको स्कूल कॉलेज के माध्यम से मिल जाएगा। और ध्यान रखें, Bihar bonafide certificate school college से जब आप जाएंगे लेने तो उस पर आप अब बिहार मतलब आप लोग हेड मतलब हेड प्रिंसिपल का सिग्नेचर उस पर मोहर भी लगना होना चाहिए, ठीक है, तभी जाकर आपको जो है इस स्कॉलरशिप के तहत आवेदन कर सकते हैं। तो ध्यान रखें, बिहार बोनाफाइड सर्टिफिकेट के ऊपर आप प्रिंसिपल का सिग्नेचर और मोहर जरूर लगवा लें, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों यह तो जानकारी मैंने सभी आपको दे दिया। 10 मार्च से सभी स्टूडेंट्स का पैसा आना शुरू हो जाएगा। वीडियो को शेयर करके सभी स्टूडेंट्स को बता दीजिए, लाइक जरूर कर दीजिए वीडियो को, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े तो बिहार बोर्ड के सभी स्टूडेंट्स टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, क्लिक करें और ज्वाइन हो जाए। नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे न्यू टॉपिक के साथ। यदि अगर आपका कोई सवाल हो इससे रिलेटेड या कुछ और क्वेश्चन हो तो नीचे मैसेज करके आप पूछ सकते हैं, सभी जानकारी आपको मिल जाएगा पल पल अपडेट के साथ। चलिए धन्यवाद, तब तक के लिए जय हिंद, जय वंदे मातरम।